पुनित नाम था चोटे भाई का और जे काफी दिनों से विवाद चल रहा था जात पात को लेगार के वह अक्सर यहां पर आते थे तो वह ठागुर का जो बंदा था तो वह यह कहता था कि तुम भंगे दूरी बनाये के रखा करो हमसे भाई कहीं काफी पार मिर सही बोला मैं क चोटी सी जोप है आपस में लड़ाई जगडा मत करो और वह मानता नहीं था कहता था कि बार बार मेरे को भंगी बंगी बोलता अच्छा नहीं लगता मैं उसको अभी तक एक भी बार बोनी बोला कि कम उसको उसके खिलाफ कुछ कारवाई नहीं की कि भाई तो यसा क्यों ब मेरे भाई का मेरे भाई जो है बहुत चोटीардता यह का लड़का जो है दूसरे पर्टी का वह जादा है उसकी तो उसने धका मुक है,- सीधा अंदर गई अंदर दुनाली निका ली सिधा उसमें गोली मारए भी ना सोचे समझे और यह वर्दा ज耆 जो उसके कानवे मृथी मालिक कानों में नंगे ने पूरी मालिक की थी ती इसमे राजी वक्रवाल मालिक कुछ नहीं कर रहा है, मालिक खुद यहां से पता नहीं कहा चला गया है उस लड़के को लेके फरार हो गया है मैं चाहता हूँ, उसको पुलीस पर साथन उसको गरिफतार करें उसको सजा दे, नियाए मिले हमें मालिक राजिव अगरवाल को भी जेल में डालें, उसको भी गरिफतार करें उसी के सामने सारे काम हुए है, उसी के कहने से हुआ है सारा कुछ क्या नाम परशान, उसकी उमर 21 साल की है, सराहेकिम बालमी की वस्ती